Hello Everyone, Welcome to Pickup Maths, Myself, Arushi Chattani. इस वीडियो में हम Class 9 के Chapter No. 13, Surface Areas and Volumes के XI 13.3 की Question No. 2 को Solve करेंगे. Question is, Find the Total Surface Area of a Cone if its slant height is 21 meter and diameter of its base is 24 meter. दूसरेंट्स, यहाँ पर हमें एक Cone given है, जिसका slant height 21 meter है और diameter 24 meter है. हमें इस Cone का Total Surface Area find out करना है. तो Total Surface Area of Cone वो होता है, पाई R in bracket L प्लस R. तो values जट पूट कर लेते हैं यहाँ पर, पाई के वाले 22 वे 7, देन R, आर स्टेंज क्योंकि यहाँ पर diameter Cone given है, तो हम यहाँ से R याणी की Radius निकाल सकते हैं, तो Radius इसका half हो जाएगा, 24 का half होता है, 12 meter. यहाँ में 12 पूट का लिया, यहाँ में 12 पूट का लिया, यहाँ में 12 प्लस R, 22 प्लस 12 अब ब्रैकेट में 21 प्लस 12 अगर करेंगे तो आजाएगा 33, अब सिन्स 22 प्लस 12 अगर हम करते हैं, तो हमारा वेल्यू आजाएगा 1244.57, पॉइंट के बाद 2 तब दीज़ी तब दियो आट का लिया, खैक में sufficient. अब सिर्ट स्क्यूंकि यहाँ पे मीटर में given है, और हम टोटल सफेसे ब्रैकेट टॉटल प्लस 12 अगर का लिया,